अस्सलाम वालेकुम friends, this is Saif and you are watching Chaudhry Saif Tech. तो आज की वीडियो में हम देखेंगे free web hosting. तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ free web hosting के बारे में, आप free web hosting कैसे हासिल कर सकते हैं और जिसमें आप अपनी वेबसाइट को होस्ट करा कर देख सकते हैं कि हमारी वेबसाइट जो हमने क्रिएट किया है वो वेब पे किस तरह की शो हो रही है। और अगर आप wordpress इस्तेमाल करते हैं और अपनी wordpress के ज़रिए अपनी web hosting लेना चाहते हैं और wordpress पे काम करना चाहते हैं, अगर आप बिगनर्स हैं, सीख रहे हैं, तो ये वीडियोस आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद देने वाली है। तो सबसे पहले तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र पर चले जाइए, जहाँ पर आपने लिखना है infinityfree.net। अगर जैसे आप ये infinityfree.net लिखेंगे तो ये वेबसाइट शो हो जाएगी आपको। आपने इस वेबसाइट पे आना है। तो ये वेबसाइट दे रही है हमें फ्री अनलिमिटेड web hosting, लेकिन ये अनलिमिटेड नहीं है, इसमें सिर्फ आप थ्री वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं और थ्री वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं, जिसमें हमें ये दे रहे हैं अनलिमिटेड डिस्क स्पेस है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है और 400 my S Q L data space, P H P seven point four version तक दे रहे हैं। ये बहुत अच्छा बेनिफिट वर्जन है। उसके बाद ये दे रहे हैं my S Q L five point six और उसके बाद दे रहे हैं full H D S S support. इसका मतलब मैं बता दूं कि इसका मतलब यह है कि आप फुल सपोर्ट के ज़रिए अपनी फ़ाइल्स को उसके अंदर अपलोड कर सकते हैं। जैसे अगर आप wordpress डाउनलोड करते हैं तो wordpress की फ़ाइल इसमें ऑटोमेटिकली अपलोड, wordpress की फ़ाइल अगर आपको अपलोड करनी है तो इसके, इसकी एक्सेस आपको ज़रूर चाहिए होती है। उसके बाद ही हमें दे रहे हैं free sub domain names and free S S L certif S S L on your domains के ऊपर और free D N S server जिसमें आपके domain को सेटअप किया जाता है, इसमें आपके domain को सेटअप किया जाता है। चलिए हम सबसे पहले अपना अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं। अकाउंट क्रिएट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिल रहें। सबसे पहले आपने जाना है infinityfree.net पे और क्लिक करना है साइन अप नाउ पे, free web hosting और साइन अप नाउ। यहाँ पर सबसे पहले आपने अपने ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद पासवर्ड इनपुट करना है और उसके बाद कंफर्म पासवर्ड करना है। कंफर्म पासवर्ड करने के बाद आपने लिखना है आई हैव एग्री इनकी टर्म्स एंड कंडीशन और ये I am not a robot, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपने ये ओके करना है और यहाँ पर क्रिएट अकाउंट कर देना है। तो मैंने पहले से अकाउंट क्रिएट कर लिया है, तो उसके बाद आपको ये ले आएगा यहाँ पर। यहाँ पर आपको ये कहेगा कि वेरीफाई योर ईमेल एड्रेस, जो आपने इस पर ईमेल दिया हुआ है उसको वेरीफाई करें। तो उसके बाद मैं अपने ईमेल अकाउंट पे जाता हूँ और यहाँ से इनका ईमेल मुझे वेरिफिकेशन आ गया है। तकरीबन कोई दो से तीन मिनट के अंदर तकरीबन कोई दो से तीन मिनट तक इनका ईमेल वेरिफिकेशन आया था। यहाँ पर मैं इनका ईमेल वेरीफाई कर देता हूँ। तो वेरीफाई करने के बाद यहाँ मैं अपना अकाउंट डालता हूँ, जो मैंने अपना ईमेल लगाया था। मेरा ईमेल वेरीफाई हो गया और मैंने अपना यहाँ ईमेल और यहाँ रिमेंबर मी पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर आपने करना है साइन इन। साइन इन करने के बाद ये आपसे कुछ पूछेगा, इसको क्लिक करना है आपने सारों को और वेरीफाई करना है। इसके बाद ये आपका अकाउंट साइन इन का तकरीबन अगर दोबारा साइन इन करते हैं हम, ये एक इशू आ रहा है, मैं इसको ज़रा ईमेल वेरीफाई करने के बाद मेरा थोड़ा इशू आ गया था, वो मैंने अभी सॉर्ट आउट कर लिया। मैंने मेरा ईमेल वेरीफाई हो चुका है। मैं यहाँ पर अपना ईमेल लगा लेता हूँ दोबारा से। मेरा कहीं पासवर्ड में इश्यूज़ आ रहा था तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड लगा लेता हूँ और यहाँ पर मैं साइन इन करता हूँ। तो वो जो मैंने अकाउंट क्रिएट किया था वो मेरा साइन इन हो गया है। ये इनका जो अकाउंट का होम पेज है वो ये है, ये मेरा ईमेल है, ये मेरी प्रोफाइल आपको मैं दिखाता चलूँ, और ये मेरा ईमेल एड्रेस है, फॉरम नेम ये है और टू फैक्टर अभी आप अपने अकाउंट पे चलते हैं। <clears throat> ये देखें यहाँ पर ये दे रहा है तीन वेबसाइट आप क्रिएट कर सकते हैं। आ, तो सबसे पहले मैं एक वेबसाइट क्रिएट करता हूँ, वहाँ क्रिएट अकाउंट पे जाते हैं। मैं यहाँ अपना सब कस्टम domain, अगर आप you need to point the infinity name server before you use it, अपने इन्फिनिटी नेम सर्वर पे जाके वो domain रजिस्टर करा लें, नहीं तो अगर आपके पास पहले से ही कोई domain है तो वो आप यहाँ ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ सब domain लिख के एडिशनल फाइल पे चले जाएं। यहाँ अगर मैं सब domain लिख लेता हूँ चौधरी सैफ टेक और इन्फिनिटी फ्री सर्च domain, ये domain सर्च करेगा अगर है कि नहीं, तो the selected domain already use. तो इसके आगे मैं वन टू थ्री लगा के, वैसे ही मैं एग्जांपल के तौर पर आप कोई भी domain रख सकते हैं। इसमें एडिशनल फाइल, ये मेरी लेबल जो domain है वो ये है। यहाँ पर आपने ऑटोमेटिकली पासवर्ड है और ये डन है। मेरा अकाउंट पहले से ही क्रिएटेड मेरा अकाउंट पहले से ही एक क्रिएटेड है, तो मैं आपको उस पर लेता चलूँ जिसमें मैंने अपने दो वेबसाइट होस्ट भी कराई हुई है, मैं आपको दिखाता चलूँ। तो मेरा जो अकाउंट है वो किधर चला गया, ये है। इसको मैं बैक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मुझे नहीं, ये नहीं है, मैं इसमें अपना अकाउंट साइन आउट करके आपको अपने पुराने वाला अकाउंट दिखाता चलूँ। ये यहाँ से लॉगिन ही मेरा पुराना अकाउंट है उस पर क्रिएट किया हुआ है, जिसमें मैंने अपनी दो वेबसाइट होस्ट की हुई हैं, जिस पे लेवल लगा हुआ है R G nine taxi dot E P S dot com और एक है ये website for Chaudhary Saif tech dot. मेरे पास सिर्फ अभी एक अकाउंट रह गया जिस पे वेबसाइट मैं ना सकता हूँ कि मैं आपको अपनी वेबसाइट दिखाता चलूँ। मैनेज वेबसाइट पे जाते हैं, और ये इनका डैशबोर्ड है, ये कंट्रोल पैनल है, फ़ाइल मैनेजर, एडिट का अकाउंट और ये जिसमें ये आपने अपना पूरा डेटाबेस है, जिसमें ये आपके मेन domain है और ये आपका domain एंड सब domain, यहाँ domain ये है और इसका सब टाइप है, सब domain की टाइप है, मेन domain ये है आपकी। इस फाइल्स को आपने अपलोड करना है और free S S S certificate आपका, मैं अपना कंट्रोल पैनल दिखाता चलूँ आपको। ये है मेरा infinity free का कंट्रोल पैनल जिसमें मैंने ये स्टैटिस्टिक्स हैं जिस पे ये प्लान है। एफ टी पी का अकाउंट वन है, सब domain अनलिमिटेड दे रहे हैं जिसमें एड ऑन domain वन और पार्क domain अनलिमिटेड है और M U S data speed भी अनलिमिटेड है, ये भी अनलिमिटेड है और ये भी अनलिमिटेड है। इसमें काफ़ी कुछ बेनिफिट्स हैं जो आपको अनलिमिटेड दिए गए हैं। इनकी मेन domain ये है जो आपको दी गई है, इसके ज़रिए आपकी वेबसाइट एसेस होगी और यहाँ से आप अपना सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको अपनी वेबसाइट दिखाता चलूँ जो मैंने इस पर होस्टिंग की हुई है और जिस पर मैं अभी काम कर रहा हूँ। ये मेरी वेबसाइट है, ये इन्होंने मेरा अकाउंट, ये मेरी वेबसाइट है, ये मैंने वापस यहाँ से wordpress इंस्टॉल किया था, वन क्लिक wordpress था और बाकी भी कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है यहाँ पर बहुत ज़्यादा, लेकिन मैंने यहाँ से एक इंस्टॉल किया है, वही दिखाता चलूँ आपको। ये मेरी वेबसाइट है, ये मेरा यूआरएल है जिसकी वेबसाइट है, इस पर क्लिक करता हूँ तो ये अगर आपने ये सीखना है तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि मैं आगे इसकी वीडियोस बनाता रहूँ। फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।